दिस न्यूज इस ब्रॉट टूबाई मैक्स ग्रुप अप स्कूल्स ऐसे मरीजों के इलाज के लिए डिवाईस ऑक्सीजन संस्थानों की जानकारी ली गई आज 27 दिसंबर को सिविल हॉस्पिटल काजा में हमने जो कोविड की प्रेपेर्डनेस को देखने के लिए एक मॉक्डल करनी थी उसको सफलता पूरवक पूर्ण किया उसमें हमने चेक किया कि क्या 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 फसलिटीज हमारे पास इस समय उपलब्ध हैं और क्या क्या गाप्स हैं अभी जो हमें रिक्त्वाइड है इसमें सबसे पहले हमने देखा कि हमारे पास कितनी COVID isolation facility में बेडिन कपास्टी अवेलेबल है जो की civil hospital काजा में 10 के number की available है इसके अलावा ये सब के सब 10 के 10 beds oxygen supported है इसके अलावा एक ICU unit है हमारे पास और 4 ventilators है इसके अलावा ये भी infrastructure देखा गया कि हमारी ambulances की availability कैसी है और drivers की availability कैसी है हमारे पास इस समय काजा में 5 ambulances हैं जो की सारी की सारी BLS है इसके अलावा दवाईयों की आपूरती एवं जो हमारे पास testing kits है उसकी भी जाज की गई की adequate है या नहीं है हमारे पास oxygen cylinders कितमे है इसके साथ एक data भी बनाया गया जो ना सिर्फ हमारे civil hospital काजा के लिए परन्तु हमारे सारे के सारे PHCs पूरे स्पिती वाली में जो की 5 है उनकी जो facilities हैं उनके पास उनका भी पूरा baseline survey किया गया उसका data बकाइदा बनाया गया और ये data हम उपर submit करेंगे हमने कुछ gaps identify की हैं चाहे वो हमारे दवाईयों के रूप में हो specific medicines की रूप में हो या फिर oxygen filling capacity के उपर हो यह हम उपर CMO office एवाम उपर similar directorate office भेजेंगे और हम उमीद करेंगे कि इस gap को जल्दी से जल्दी फिल कर दिया जाए ये निरिक्शन आज पूरे के पूरे स्टाफ के साथ civil hospital के साथ एवं administration ने मिलके किया है ताकि जब covid की situation आए तब हम सब मिलके उससे निपड़ सके धन्यवाद और ये इसमें कितना क्या विट्रेज या इसमें हो बसा है इसमें हो बसा है दिवे माचल टीवी के लिए लाहुल से अशोक राना के रिपोर्ट